हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस आज की वीडियो सिर्फ रेडमी यूजर्स के लिए ही नहीं, सभी यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। ऐसा क्यों? तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने किसी भी फ़ोन से सामने वाले बंदे की call recording कर सकते हो विदाउट किसी announcement के। तो गाइस जैसा कि आप जानते होंगे, जब आप अपने फ़ोन से किसी की भी call recording करते हो तो एक announcement सी होती है जिससे सामने वाले को पता चल जाता है कि आप उसकी call recording कर रहे हो। तो गाइस वो आप call recording की announcement कैसे ऑफ कर सकते हो उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि जो आपकी call recording होती है वो कहाँ सेव होती है, कहाँ से आप उसे प्ले कर सकते हो। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना एंड देन चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि जब भी आप किसी की भी call recording करते हो तो कैसा साउंड आता है। तो मैं यहाँ सिंपली से एक कॉल लगा लेता हूँ। तो गाइस यहाँ कॉल लग चुकी है एंड देन अब मैं इस कॉल को रिकॉर्ड करता हूँ।
This call is now being recorded.
सो गाइस यहाँ ये कॉल रिकॉर्ड होने लगी है। तो आपने एक साउंड सुना होगा, this call is now be recorded. तो गाइस अब आप इस साउंड को कैसे ऑफ कर सकते हो उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो गाइस जैसे आप किसी की भी call recording करते हो तो सामने वाले को भी पता चल जाता है कि आप उसकी call recording कर रहे हो इस साउंड से। तो गाइस अब आप इस साउंड को ऑफ कैसे करोगे उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको एक छोटी सी फाइल को डाउनलोड करना है। तो अब आप उस फाइल को डाउनलोड कैसे करोगे, तो आपको सिंपली से अपने प्ले स्टोर पे चले जाना है एंड देन प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सिंपली अपने सर्च बार पर सर्च करना है T T S L E X X. तो गाइज़ आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे आप ये सर्च करोगे तो यहाँ सबसे फर्स्ट नंबर पर एक एप्लीकेशन आ जाएगी, जो कि एप्लीकेशन नहीं है, एक छोटी सी फाइल है। यहाँ आप साइज चेक कर सकते हो जो कि ये दो सौ दस के बी। तो आपको सिंपली से इसे डाउनलोड कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ मेरी ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो गई है। तो गाइज़ जैसे आपकी वो फाइल डाउनलोड हो जाए तो आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है एंड देन फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको अपने सर्च बार पर सर्च करना है टेक्स्ट टू स्पीच।
तो गाइज आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे आप ये सर्च करोगे तो यहाँ एक फीचर आ जाएगा टेक्स्ट टू स्पीच आउटपुट नाम से, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ एक ऑप्शन दे रखा होगा प्रीफर इंजन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे उस पर क्लिक करोगे तो जो आपने फाइल डाउनलोड की होगी उसका एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको सिंपली उसे सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप उसे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ आपको सिंपली से ओके कर देना है। तो गाइस जैसे आप ये सब प्रोसेस कर लोगे तो उसके आगे आपको करना क्या है, आपको सिंपली से अपने google dialer पे होल्ड क्लिक करना है। एंड देन होल्ड क्लिक करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन आएगा ऐप इन्फो का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। एंड देन क्लिक करने के बाद यहाँ आपका google dialer आ जाएगा। एंड देन यहाँ आप नीचे की साइड देख सकोगे यहाँ एक क्लियर डाटा वाला ऑप्शन दे रखा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद यहाँ दो ऑप्शन आ जाएंगे, पहला clear all data and second clear cache. तो आपको यहाँ ध्यान रखना है, यहाँ आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर क्लियर कैच ही करना है। एंड देन यहाँ आपको ओके कर देना है। एंड देन ये करने के बाद आपको दोबारा से क्लियर ऑल डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड देन यहाँ आपको सारा डाटा क्लियर कर देना है। तो गाइस ये करने के बाद फिर आपको अपनी होम स्क्रीन पर आ जाना है। एंड देन गाइस अब मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि जो call recording का साउंड आ रहा था वो अब आ रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ सिंपली से दोबारा से कॉल लगा लेता हूँ। तो गाइस यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दे रहा हूँ कि जब आप ये सब प्रोसेस करके फर्स्ट बार कॉल लगाओगे तो यहाँ आपका सिर्फ फर्स्ट टाइम वो call recording का साउंड सुनाई देगा, फिर आपका उसके बाद कभी नहीं सुनाई देगा। तो मैं यहाँ सिंपली से कॉल लगा लेता हूँ। तो गाइज़ यहाँ आप देख सके होंगे कि यहाँ call recording के announcement का साउंड आया है। अब मैं यहाँ call recording करूँगा तो अब उसका साउंड कभी नहीं आएगा। यहाँ मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो गाइज़ यहाँ आप देख सके होंगे यहाँ मेरे call recording की announcement का साउंड अब नहीं आ रहा है। मैं यहाँ जितनी बार भी call recording कर रहा हूँ एक भी बार भी announcement सुनाई नहीं दे रहा है। तो गाइज़ इस तरीके से आप अपने किसी भी Android smartphone की call recording की announcement का sound off कर पाओगे, वही बिल्कुल ईजिली तरीके से। तो गाइज़ ये तो था हमारी call recording के announcement को ऑफ करना। तो गाइज़ अब मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जब भी आप अपने फ़ोन की call recording करते हो तो वो आपकी सेव कहाँ होती है, तो उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। तो गाइज़ अब आपको करना क्या है, आपको अपने google dialer में आ जाना है। एंड then google dialer में आने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ सबसे कॉर्नर में थ्री डॉट दे रखे हैं, तो आपको उस पर क्लिक करना है। एंड देन क्लिक करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन होगा सेटिंग का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। एंड देन क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सके होंगे कि यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए हैं, तो इसमें से एक ऑप्शन होगा call recording का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। एंड देन क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे कि यहाँ एक ऑप्शन दे रखा है number not in your contact, तो आपको सिंपली ये वाला ऑप्शन ऑन कर देना है। एंड देन ऑन करने के बाद यहाँ आपको ऑलवेज रिकॉर्ड कर देना है।
एंड देन ये करने के बाद उसी के नीचे एक ऑप्शन दे रखा होगा सिलेक्टेड नंबर, तो आपको उस पर क्लिक करना है। एंड देन क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ एक ऑप्शन दे रखा है चूज़ अ कॉन्टैक्ट, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके डिवाइस के सारे कॉन्टैक्ट आ जाएंगे। एंड देन आपको जिस भी कॉन्टैक्ट की call recording को सेव करना है आपको सिंपली वो सारे कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लेने हैं। तो जैसे आप वो सारे कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लोगे तो यहाँ आपके सारे कॉन्टैक्ट सेव किए हुए आ जाएंगे। एंड देन यहाँ आप देख सकोगे यहाँ एक ऊपर की साइड एक ऑप्शन दे रखा है ऑलवेज रिकॉर्ड सिलेक्टेड, तो आपको सिंपली वो वाला ऑप्शन ऑन कर देना है। तो ये सब करने के बाद फिर आपको बैक करना है। एंड देन बैक करने के बाद आपने जिसको भी कॉल लगाया होगा और उसकी call recording सेव करी होगी तो आपको सिंपली उस कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे आप उस कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा, तो उसी में आपकी call recording दे रखी होगी, तो आप वहीं से ईजिली से उस call recording को सुन पाओगे। तो गाइस इस तरीके से आप अपने किसी भी स्मार्टफोन के अंदर call recording कर सकते हो सामने वाले की, वो ही विदाउट किसी अनाउंसमेंट के। और साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बता दिया कि जो आप call recording करते हो वो आखिर कहाँ जाके सेव होती है। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को एक लाइक करें एंड देन चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.